आप सभी को अपनाम हर्बल रेमेडी जे नेचर्स ट्रेजर में आपका स्वागत है आज एक गंभीर समस्या से बात की शुरुबात करेंगे मित्रों हमारे देश में कोविड के बाद करीब धाई करोड से ज्यादा लोगों को थाइरोड की समस्या हो गई तो आज मैं इस पर थोड़ा सा साइंटेफिक एक्स्प्लेनेशन जरूर करना चाहूंगा और इसके लिए एक रेमेडी उसका भी आपको एक्स्प्लेनेशन जरूर करना चाहूंगा किस प्रकार से आप उसको ले सकते हैं कि साथियों होता क्या है कि जब हमें कोल्ड या कफ होता है या फीवर होता है या हमारे तॉनिसिल्स में और या मौसम बदलने के कारण कुछ बिमारी होती है कफ या कोल्ड की समस्षय होती है तो हमारे जो गर्दन में दर्द हो जाता है हलका हलका हमें फीवर रहता है ठकान रहती है और हमें जब बुखार हो जाता है और बुखार से जब हम उसे बाहर आ जाते हैं तो 2-3 सप्ते बाद यह जो गर्दन का दर्द होना और फाईरायट इंट॥िर भर्ण उसमें इंफर्मेशन हो जाती है और वह जो दर्द होता है वह हमारे जड तक आता है चोच्वारर के सदय और किसमें हम आज भी हमारीज बदल जाती है और ब्हों आसमें होसनेस बहुत भा कराते हैं तो वह सब्वाइक यूट थायरोडाइटिस कहा जाता है इसको हुआ जो ठीक हो जाते हैं उसके बाद तो समस्चा यह हो जाती है तो यह बेसिकली यह temporary condition होती है जिसमें कि T3 T4 का जो लेवल है बढ़ जाता है लेकिन अगर हम इसका medication start कर देते हैं तो यह permanent thyroid की problem हो जाती है और यह थाइरो टॉक्सिकोसिस को हम कहेंगे इस थाइरो टॉक्सिकोसिस में क्या होता है कि कि T3 T4 का लेवल बॉड़ी में इतना बढ़ जाता है जिसके long term consequences बड़े खतरनाक होते हैं इससे graves disease भी हो जाती है इसको toxic ग्वाइटर कहते हैं इससे मल्टी नोडूलर ग्वाइटर भी हो जाता है जिसको प्लूमर डिसीज भी कहते हैं और टॉक्सिक एडिनोमा भी इससे हो जाता है तो यह जो थाइरी टॉक्सिकोसिस है यह हाई लेवल ऑफ T3 T4 जो thyroid stimulating hormone होता है उसके कारण बहुत ज्यादा बताया कि सब एक्यूट थाइरोडाइटिस में अगर आप बहुत जादा दवाई लेते हैं जैसे कि लिवो थाइरोक्षिन लेते हैं तब यह थाइरो टॉक्सिकोसिस हो जाता है तो हमें क्या करना चाहिए कई बार कॉमन कोल्ड या फीवर के बाद इस तरह कि अगर समस्च करते हैं Stillarea Mediast haciendo Media इस इस ती पना की दिन एक बार और इसका टे 예쁜 है पालक जैसा होता है इसको चिख कहते हैं के रियोफ्यस सीा मिलिका है इसके अंदर?」 इस ब्हँनोग पाय जाता है इस टडेंत इस नोकिव जाते हैं जो एंटींस पाइटें वाह के हॉर्मोन का रेगुलेशन करते हैं ना कम ना ज़्यादा इसके साथ ये एंडोक्राइन ग्लेंड को भी रेगुलेशन का कारे करते हैं विबिन परकार के जो साइकोलोजिकल डिसोडर्स जो हो जाते हैं डायबिटीज हैपरटेंशन ओबीसिटी कैंसर ब्लड प्रेसर सब में बहुत अच्छा कारे करता है ज्यादा कुछ आपको करने क्या हो सकता नहीं है इसको आप पहचानिए जानिए और इसको सुखा के रख लीजिए इसका पाउडर बना के रख लीजिए मौर्निंग में एक कप ग्रीन टी पीजिए किसी भी परकार के थायरोड की किजिए अपनी लाइफ को आपको समझ में आ जाएगा कि हमें थायरोड के समझा कब से हुई जब आप को मन कोल्ड थे उसके तीन सब्ते बाद नॉर्मली सब एक्यूट थायरोडाइटिस हो जाता है जो कि टेंपरीरी कंडेशन होती है उसमें किसी भी थायरोड की मेडिके अस्थमा रिप्रोड़क्टिव जो हमारा सिस्टम है उसकी स्टेंग्ट को बढ़ाने के लिए मीजल्स जॉन्डेस इन सबने भी अच्छा कारे करता है क्योंकि उसके अंदर फिनॉलिक कंपाउंड पाय जाते हैं और फिनॉलिक कंपाउंड एंटी ऑक्सिदेंट एंटी इ इसको हिंदी में बुच-बुचा कहा गया है आपके छेत्र में किस भासा किस नाम से इसको पुकार जाता है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लेकि वोताइए ताकि यह जो ज्यान है यह इसको हम कंजर्व कर सकें इसको हम सुरक्षित रख सकें और आने वाले जनुपे लिए हम इसको सही दिसा में सही मारदसन के साथ पहुचाए जा सकें आप सभी का धन्यवाद परणाम नमस्कार